जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DK News. वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि कोई भी नई खबर सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। संघ लोक सेवा आयोग परीक्षा को भारत की सबसे कठिन परीक्षाओं में से एक माना जाता है और हर साल लाखों छात्र इसमें शामिल होते हैं, लेकिन बहुत कम स्टूडेंट ही इसे क्लियर कर पाते हैं। UPSC Exam की तैयारी के लिए फिजिकल और मेंटल हेल्थ काफ़ी ज़रूरी है। हालांकि पंजाब के मोगा के रहने वाली रितिका जिंदल के लिए ये आसान नहीं था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने सारी मुश्किलों का सामना करते हुए IAS बनने का सपना पूरा किया। रितिका बचपन से ही IAS बनना चाहती थी। वे कहती है, वे पंजाब की है जहां के बच्चे लाला लाजपत राय और भगत सिंह की कहानियां सुनकर बड़े होते हैं। वे भी इन्हीं कहानियों को सुनती हुई बड़ी हुई थी और उस उम्र से ही देश के लिए और देश की जनता के लिए कुछ करना चाहती थी। अंततः उन्होंने UPSC सीएसई परीक्षा का चुनाव किया और सही समय आने पर इस दिशा में कदम बढ़ाया। रितिका जिंदल का जन्म पंजाब के मोगा में हुआ और उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई भी यहीं से पूरी की। बारहवीं में रितिका ने सीबीएसई बोर्ड में पूरे नॉर्दर्न इंडिया में टॉप किया। इसके बाद उन्होंने दिल्ली के श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्स से ग्रेजुएशन किया और पंचानवे परसेंट अंकों के साथ पूरे कॉलेज में तीसरा स्थान हासिल किया। आपको बता दें कि रितिका जिंदल बचपन से ही IAS बनना चाहती थी, इसलिए कॉलेज के समय से ही उन्होंने UPSC Exam की तैयारियां शुरू कर दी थी। ग्रेजुएशन के बाद रितिका ने पहली बार UPSC Exam दिया और तीनों स्टेज क्लियर कर लिया, लेकिन फाइनल लिस्ट में वह कुछ अंकों से पीछे रह गई और दूसरी बार एग्ज़ाम देने का फैसला किया। पहले प्रयास में असफलता के बाद रितिका जिंदल ने कड़ी मेहनत की और साल 2018 में दूसरे प्रयास में सिविल सर्विसेज परीक्षा में ऑल इंडिया में अट्ठासी रैंक हासिल कर अपने बचपन का सपना पूरा किया। उस समय रितिका की उम्र सिर्फ 22 साल थी। रितिका जिंदल के लिए IAS बनने की राह इतनी आसान नहीं थी, क्योंकि जब वह पहली बार UPSC Exam की तैयारियां कर रही थी तब उनके पिता टंग कैंसर के शिकार हो गए और इस वजह से रितिका की पढ़ाई भी प्रभावित हुई। वहीं जब रितिका दूसरी बार एग्ज़ाम की तैयारियां कर रही थी तब उनके पिता को लंग कैंसर हो गया। रितिका के लिए यह काफ़ी कठिन समय था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने मुश्किलों का सामना करते हुए तैयारियां जारी रखी। बीमार पिता की देखभाल करते हुए रितिका जिंदल के लिए UPSC Exam की तैयारी काफ़ी मुश्किल थी। उन्होंने इंटरव्यू में बताया था, मैं जिस जगह से हूँ वह बहुत सीमित बुनियादी ढांचे और संसाधनों वाला छोटा शहर है। हर बार जब भी मेरे पिता की तबीयत खराब होती तो हमें उनका इलाज कराने के लिए लुधियाना ले जाना पड़ता था और मुझे उनके साथ अस्पताल जाना पड़ता था। उन्होंने कहा, पिता को ज़िंदगी से लड़ते देखकर मुझे बहुत ताकत मिली और मैंने एग्ज़ाम के लिए कड़ी मेहनत की।
तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। ऐसे ही देश दुनिया की ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए DK News. धन्यवाद।